नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ayurveda & Medicine में। मैं आपका दोस्त Dr Vikash baghel आज आपको दो रोगों के बारे में बताऊंगा। इसमें सबसे पहले है दोस्तों मूत्र के अंदर खून आना और दूसरा है गुर्दे की पथरी। दोस्तों इन रोगों के बारे में आपको बताऊंगा, साथ ही साथ इनकी किस प्रकार से उत्पत्ति होती है, कौन कौन से इनके लक्षण होते हैं और कौन कौन से इसके ट्रीटमेंट किए जाते हैं। ट्रीटमेंट में दोस्तों घरेलू चिकित्सा, एलोपैथिक चिकित्सा, आयुर्वेदिक चिकित्सा, चुंबकीय चिकित्सा, एक्यूप्रेशर चिकित्सा, जितने भी तमाम प्रकार की चिकित्सा होती हैं उन रोगों के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इनकी चिकित्सा किस तरह की जा सकती है। इससे पहले दोस्तों मूत्र संस्थान के चार रोग थे। सबसे पहले उसमें दोस्तों डायबिटीज़, बहुमूत्र यानी कि बार बार पेशाब आना, मूत्र प्रदाह और फोर्थ नंबर पे दोस्तों मूत्र कृशता यानी कि बार बार कष्ट के दौरान पेशाब आना। ये चार रोगों के बारे में दोस्तों मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, आप उसे देखना चाहे तो देख सकते हैं और दोस्तों उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां पर जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले मूत्र के अंदर खून आना, इसके बारे में जानते हैं और इसकी किस प्रकार से रोग उत्पत्ति होती है और कौन कौन से इसके लक्षण होते हैं दोस्तों इन सभी को भी जानेंगे और साथ ही साथ इनकी ट्रीटमेंट के बारे में भी जानेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मूत्र में खून आना। इस रोग की उत्पत्ति किन वजह से होती है, कौन कौन से ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से मूत्र के अंदर खून आने की परेशानी उत्पन्न होती है। दोस्तों अक्सर देखा जाता है इस रोग में सबसे पहले मूत्राशय में हल्की सूजन आती है, मूत्राशय के पर्दे सूज जाते हैं। यह अवस्था छोटा अर्बुद निकलने के कारण होती है। दोस्तों अर्बुद बोलते हैं कैंसर को। कैंसर निकलने का थोड़ा सा कारण होती है या सूजन के कारण खाल कमजोर पड़ने के कारण भी यह होती है। इससे मूत्र मार्ग पर दबाव पड़ता है जिससे मूत्र के अंदर या मूत्र के साथ साथ खून आना शुरू हो जाता है। दोस्तों इस रोग में मूत्राशय होता है जो यूट्रस होता है उसमें सूजन आ जाती है, उसके पर्दे सूज जाते हैं और छोटा अर्बुद निकलने की संभावना होती है। इसमें खाल कमजोर पड़ जाती है और मूत्र मार्ग पर दबाव पड़ने की अभिलाषा होती है जिसकी वजह से मूत्र के साथ खून आना भी शुरू हो जाता है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इस रोग के लक्षण कौन कौन से हैं। रोगी पेशाब के साथ खून देखकर घबरा जाता है, पेट में कब्ज और मंद अग्नि की शिकायत रहती है, अधिक मूत्र आता है, मूत्र का रंग लाल पड़ जाता है, नींद आने में बाधा पहुंचती है, शरीर दिन प्रतिदिन क्षीण होता जाता है, कमर में दर्द होता है और जांघों में भी दर्द मालूम पड़ता है। दोस्तों इस रोग में सबसे पहले जो रोगी होता है वो पूरी तरह से घबरा जाता है, उसके पेट के अंदर कॉन्स्टिपेशन और मंदाग्नि की शिकायत रहती है, उसे अधिक मात्रा में पेशाब आता है, पेशाब का रंग लाल पड़ता है, नींद आने में उसे बाधा पहुंचती है, शरीर उसका रोजाना कमज़ोर होता जाता है, उसके कमर में दर्द होता है और जांघों में भी दर्द मालूम पड़ता है। अब जानते हैं दोस्तों इसकी घरेलू चिकित्सा किस तरह कर सकते हैं, घर के अंदर कौन कौन से ट्रीटमेंट अपनाकर इसकी चिकित्सा की जा सकती है। दोस्तों अगर घरेलू निदान की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले है दोस्तों आंवला का रस पाँच ग्राम लेना है, हल्दी आधा चम्मच और शहद एक चम्मच, इन तीनों को मिलाकर धीरे धीरे आपको चाटना है।
दोस्तों इसमें रात को इमली के बीजों जो चिए होते हैं उनको पानी के अंदर भिगो दें। सुबह लाल छिलका छुटाकर बीजों को पीस लें। उसमें से दोस्तों दो चम्मच चटनी खाकर ढाई सौ ग्राम दूध पी जाएं। ऐसा करने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों इसमें डायग्राम में बताया है मूत्र में खून आने की बीमारी दूर होती है इमली के चियों से। दोस्तों रात के अंदर इमली के बीजों को भिगो दें और सुबह उठकर लाल छिलका छुटाकर बीजों को पीस कर खाने से, चटनी बनाकर खाने से, दूध के साथ सेवन करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। चार पाँच लसोड़े की कोपले थोड़ी से पानी में भिगो दें। आठ से दस घंटे बाद दोस्तों उसे भीगने के बाद पानी में अच्छी प्रकार से मच जाता है। अब उस शरबत को छान कर पी जाएँ तो दोस्तों आपको जो ये मूत्र के अंदर खून आने की प्रॉब्लम है वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी। आधा कप अंगूर का शरबत तथा जरा सा हल्दी दोनों को मिलाकर मुंह की लार की अधिक मात्रा के साथ धीरे धीरे चाटने से भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। रात को थोड़े से दूध में चार पाँच छुआरे भिगो दें। प्रातः दूध को फेंक कर और छुआरों की चटनी बनाकर आपको खानी है। दोस्तों आपको दूध का सेवन नहीं करना है, इसमें छुआरों की चटनी बनाकर आपको खानी है। इससे भी दोस्तों आपको जो मूत्र के अंदर खून आएगा उसमें भी दोस्तों आपको हेल्प मिलेगी। एक ग्राम जावित्री का सेवन मिश्री के साथ करने से भी आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा होता है। हल्दी तीस ग्राम, काले तिल पचहत्तर ग्राम और अजवाइन बीस ग्राम, इन सभी को पीस कर चूना बना लें। और दोस्तों जब इसका चूर्ण बन जाए तो उसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाकर बेर के समान गोलियां बनाएं। चार चार गोलियां सुबह शाम पानी के साथ सेवन करने से आपको विशेष फायदा होगा। पके हुए दो केलों के आंवलों को थोड़ा थोड़ा सा रस में फेंट लें। इसके बाद आपको थोड़ी सी कुटी हुई मिश्री मिलाकर उपयोग करने से दोस्तों विशेष फायदा होगा। केले की कच्ची फलियों के गूदे को थोड़ी सी हल्दी में मथकर खाने से भी आपको दोस्तों अनेक अनेक फायदे होंगे। जामुन की गुठली और बहेड़े के छिलके दोनों को समान मात्रा में पीसकर रात को सोने से पहले पाँच ग्राम की मात्रा में सेवन करने से मूत्र के अंदर खून आने की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। दो चम्मच आंवलों का रस पानी में घोलकर पिएं तो दोस्तों आपको मूत्र के अंदर खून आने की प्रॉब्लम जल्दी ही खत्म हो जाएगी। दो रत्ती शुद्ध शिलाजीत का सेवन दूध दूध के साथ करने से भी दोस्तों आपको विशेष फायदा होता है। दोस्तों आपको फिटकरी लेनी है दस ग्राम, सफ़ेद चंदन का चूरा पच्चीस ग्राम और सूखे आंवले दस ग्राम। इन सभी को पीस कर चूर्ण बना लें। इसमें से आधा चम्मच चूर्ण सुबह के समय दूध के साथ लेने से आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा होगा। चलिए दोस्तों अब आगे जानते हैं वीडियो में और जानते हैं सबसे पहले इसकी होम्योपैथिक चिकित्सा किस प्रकार की जा सकती है। दोस्तों अगर होम्योपैथिक चिकित्सा की बात की जाए तो मूत्र के साथ खून आने पर, दर्द होने पर लिथियम कार्बोनियम थर्टी का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहता है। मूत्र के साथ खून आना, पेशाब का रंग लाल, मूत्राशय में जलन, पेशाब गर्म आने पर इन लक्षणों में दोस्तों कोहिनिया अच्छी दवाई होती है। पेशाब में रक्त के छींटे रोकने के लिए रस एसोटिका का इस्तेमाल करना भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। पेशाब में जलन, खुजली, पेट पे पेड़ू में दर्द, पेशाब के साथ रक्त आदि सभी लक्षणों में पेलोसेलियम, पेलोसेलोनियम का इस्तेमाल करने से फ़ायदा होता है। पेशाब में खून आने की शिकायत होने पर हेलोनियस मूलांक थ्री का इस्तेमाल करें, इससे दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिन के हम जान लेते हैं। इसमें दोस्तों लिथियम कार्बोनियम, कोहिनिया, रस एरोमेटिया, पेट्रोसेलियम और दोस्तों हेलोनियम मूलांक थ्री का इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसमें निर्देश क्या बताया है, आप किन किन चीज़ों को खा सकते हैं और किन किन चीज़ों को नहीं आपको खाना है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस चीज़ के बारे में। जौ, कुल्थी, पुराना कद्दू, पत्तेदार सब्जियां, पत्थर चटा आदि रोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पानी उबला हुआ ठंडा करके पीने से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। शराब, चाय, आलू, प्याज, किशमिश, अंजीर, खटाई, देर से पचने वाली चीज़ें, सोडा, क्षारीय दल आदि का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। व्यायाम भी आपको अधिक नहीं करना है। दोस्तों इन सभी का निर्देश आपको बताया गया है, आप इन सभी को ध्यानपूर्वक नोटिस कर लें और इनका ही आपको पालन करना है। ऐसा करने से दोस्तों आपके जो रोग होगा वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे जानते हैं हम गुर्दे की पथरी के बारे में। दोस्तों जो गुर्दे के अंदर पथरी होती है वो बहुत ही खतरनाक एक तरह से जो स्टोन होता है, किडनी के अंदर स्टोन होना ये प्रॉब्लम होती है, जैसे पथरी रोग बोला जाता है। इसके ऊपर दोस्तों मैंने पथरी के ऊपर थोड़ा कुछ पहले ही बताया है, उस वीडियो को भी आप देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा रोग की उत्पत्ति किस तरह होती है गुर्दे की पथरी में। दोस्तों जिन स्त्री पुरुषों के मूत्र में कैल्शियम अधिक बनता है उनको गुर्दे की पथरी जल्दी ही हो जाती है। यह छोटे छोटे रेत के कण के समान होता है। ये कण सफ़ेद तथा लाल रंग के होते हैं। जब ये गुर्दे में परस्पर इकट्ठे हो जाते हैं तो मटर की तरह छोटे छोटे पत्थर बन जाते हैं। यह पथरी गोल, चपटी, अंडाकार, चिकनी या खुदरी, कठोर, नरम, सूक्ष्म तथा आलू के समान होती है। दोस्तों अब जानते हैं हम इसके रोग के लक्षण क्या हैं। गुर्दे में पथरी बनने के बाद जब रोगी मूत्र त्याग करता है तो उसे दर्द का अनुभव होता है। ऐसे में दोस्तों मूत्र धीरे धीरे रुक रुक कर बाहर निकलता है। पेशाब के साथ एल्बुमिन, पीप या कभी कभी खून भी आता है। कई बार दोस्तों किडनी में सूजन या फोड़ा बन जाता है। सेशन के अगले भाग में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। जब पथरी गुर्दे से मूत्रमार्ग में जाती है या आती है तो रोगी बेचैन हो उठता है। दर्द के कारण उसकी व्याकुलता बढ़ जाती है। कभी-कभी रोगी को उल्टी भी हो जाती है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम इसके घरेलू निदान, घर के अंदर इसको अपनाकर किस प्रकार आप इसकी चिकित्सा कर सकते हो। चंदन तेल की आठ से दस बूंदें एक बतासे में डालकर दिन में तीन बार सेवन करने से यह रोग जल्दी ही खत्म हो जाएगा। फिटकरी का फूला डेढ़ ग्राम, कलमी सोरा डेढ़ ग्राम, खांड पच्चीस ग्राम, तीनों को मिलाकर पानी में पीने से प्रतिदिन सुबह शाम सेवन करने से पथरी का रोग जल्दी ही खत्म हो जाएगा। गाय के मट्ठे में दोस्तों, गाय का मट्ठा मतलब गाय की छाछ में दस ग्राम जवाखार मिलाकर दिन में दो बार प्रयोग करने से आपको अनेकानेक फायदे होंगे। पिसी हुई हल्दी पच्चीस ग्राम, पुराना गुड़ पचास ग्राम और चावलों की कांजी सौ ग्राम, तीनों को मिलाकर खाने से पथरी में विशेष आराम मिलता है।
अखरोट के बीजों या अखरोट के छिलकों को गिरी सहित कूट पीस कर छान लें। एक एक चम्मच चूर्ण सुबह शाम ठंडे पानी के साथ सेवन करने से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों आप डायग्राम में आप देख रहे होंगे कि जो यहाँ पर चित्र बताया है, अखरोट के छिलके एवं गुरी गिरी जो होती है वो गुर्दे की पथरी को निकाल कर बाहर फेंक देती है। दोस्तों आपको और भी कुछ आप अपने हिसाब से घरेलू निदान अपना सकते हैं, जैसे कि इलायची, शिलाजीत और पीपल तीनों को पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में चूर्ण बना ले। फिर इस चूर्ण को दोस्तों दस ग्राम पिसी हुई मिश्री मिलाकर एक एक चम्मच चूर्ण सुबह शाम सेवन करने से आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आधा चम्मच नीम की पत्तियों के भस्म में जरा सा कलमी सोरा मिलाकर उपयोग करने से भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। गुर्दे की पथरी ऑपरेशन करके निकाल देने के बाद भी बन जाती है, अतः सेब का रस प्रतिदिन सुबह शाम सेवन करना चाहिए, इससे पथरी बननी बंद हो जाती है। दोस्तों अगर आप सेब का रस इस्तेमाल करोगे तो पथरी बननी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों गाजर, चुकंदर, ककड़ी का ककड़ी या खीरे का रस प्रत्येक डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम की मात्रा में पानी के साथ मिलाकर सेवन करने से भी दोस्तों पथरी की बीमारी जल्दी ही ख़त्म हो जाती है। छः ग्राम मेहंदी के पत्तों को एक लीटर पानी में औटाएं, जब पानी चौथाई रह जाए तो उसे छानकर पी जाएं। पचास ग्राम चने को फीली हुई दाल में थोड़ा सा शहद मिलाकर सेवन करने से भी पथरी खत्म हो जाती है। मूली के बीजों का चूर्ण तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खाने से आपको फ़ायदा होता है। दो चम्मच करेले के रस में जरा सा सेंधा नमक मिलाकर चाटने से भी आपको फ़ायदा होता है। खीरे का रस पचास ग्राम, चुकंदर का रस तीस ग्राम, दोनों को मिलाकर दिन में तीन चार बार प्रयोग करने से भी दोस्तों पथरी का रोग जल्दी खत्म हो जाता है। बैंगन के भुर्ते में जरा सी कच्ची मूली का रस मिलाकर ग्रहण करने से भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। जौ के पानी में छः ग्राम अजवाइन मिलाकर सेवन करने से दोस्तों आपको अनेक अनेक फायदे होंगे। आप दोस्तों किसी भी चिकित्सा को आप अपना सकते हो, जो भी आपको यहाँ पर बताई गई हैं वो दोस्तों आपके लिए फ़ायदेमंद ही रहेंगी। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसकी आयुर्वेदिक चिकित्सा क्या कहती है। आयुर्वेदिक चिकित्सा के दौरान दोस्तों किसी भी रोग को पूरी तरह से ख़त्म किया जाता है, वो उस रोग का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता और उसे जल्दी ख़त्म करना आयुर्वेद का अंडरटेक आता है। दोस्तों सौ ग्राम वरुण का छिलका आधा लीटर पानी में औटाए, जब पानी चौथाई रह जाए तो उसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर सेवन करें। जवाखार, अदरक का रस, हरड़ की छाल, मल्यागिरी का चंदन सभी को तीन तीन ग्राम की मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर पीने से दोस्तों अनेक अनेक फायदे होते हैं। अरंड की छाल, पाषाण भेद, सौंठ और गोखरू, इन सभी को दोस्तों बराबर की मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर सेवन करने से आपको बहुत ज़्यादा फायदे होंगे। पाँच ग्राम पेठे का रस, दो ग्राम भुनी हुई हींग और एक चुटकी जवाखार तीनों को मिलाकर सेवन करने से दोस्तों आपको ऐसे फायदे होंगे कि आपकी पथरी जल्दी ही खत्म हो जाएगी। सौंठ, अरंड, पाषाण भेद, वरुण कूट, गोखरू, अरण्य की छाल और अमलतास का गूदा सभी को तीन तीन ग्राम की मात्रा में लेकर दो कप पानी में औटाएं। जब पानी आधा रह जाए तो उस काढ़े में जरा सा शहद मिलाकर पी जाने से दोस्तों आपको आपका जो पथरी का रोग होगा जल्दी ही खत्म हो जाएगा। इलायची, पिप्पल, महुआ, पाषाण भेद, पिप्पल पापड़ा, गोखरू और अडूसा सभी को चार चार ग्राम की मात्रा में मोटा मोटा कूट लें। फिर इसका दोस्तों काढ़ा बनाकर सेवन करने से आपकी पथरी खत्म हो जाएगी।
कुल्थी, सेंधा नमक, मिश्री, वायविडंग, पत्थर चटा का पत्ता, जवाखार, पेठे का रस, पेठे के बीज और गोखरू, इन सभी को दोस्तों उचित मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर पीने से आपको बहुत ज़्यादा फायदे होंगे। दस माह से तिलोती की राख को शहद में मिलाकर सेवन करने से दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदे होंगे आपको, आपकी जो पथरी होगी जल्दी ही ख़त्म हो जाएगी। मंजिष्ठ, तिब्रिसी के बीज, सफ़ेद जीरा, सौंफ, आंवला, बेर की मिंगी, आंवला सार, गंधक और मैन मेनसिल, इन दोस्तों इनको सभी दोस्तों समान मात्रा में लेकर अच्छी प्रकार से पीसकर पाँच पाँच मासे का चूर्ण प्रतिदिन सेवन करने से, शहद के साथ सेवन करने से आपकी पथरी जल्दी ही खत्म हो जाएगी। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम इसकी होम्योपैथिक चिकित्सा किस प्रकार की जाती है, होम्योपैथिक चिकित्सा से किस प्रकार पथरी का इलाज किया जा सकता है। पेशाब में जलन, मूत्र नली में तीव्र दर्द, मूत्र की पथरी, गुर्दों में कूथन आदि सभी लक्षणों में कैंथेरिस का इस्तेमाल करने से दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा होंगे आपको। यदि पथरी के कारण मूत्र में खून आए तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों सिलेसिप्रवसा प्रोस्टेटिस का इस्तेमाल करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। यदि मूत्र के साथ रेत के कण मालूम होते हैं तो ऐसी कंडीशन में सारसा पेरेलिया का इस्तेमाल करें तो दोस्तों आपकी पथरी खत्म हो जाएगी। पथरी के तेज दर्द में बेलाडोना और कैमोमिला सबसे अच्छी दवाई होती हैं और बड़ी उपयोगी दवाई होती हैं। एक्सरे के द्वारा पथरी का पता लगने पर दोस्तों चाइना सिक्स का इस्तेमाल करें। हाइड्रेजिया क्योंकि छोटी छोटी पथरियों को निकालने में हेल्पफुल रहती है। बर्बेरिस वल्गेरिस मूलांक पथरी के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद दवाई है। दोस्तों होम्योपैथिक चिकित्सा में जिन जिन मेडिसिन के बारे में हमने पढ़ा है वो कुछ इस प्रकार है। कैंथेरिस, सेलेसिपेरिया पेरिटिस, सार्वपेरेलिया, बेलिडोना, कैमोमिला और दोस्तों चाइना सिक्स, हाइड्रेजिया क्यू और बर्बेरिस वल्गेरिस मूलांक, ये सब दोस्तों पथरी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद दवाएँ होती हैं। चलिए दोस्तों अब जानते हैं हम चुंबकीय चिकित्सा किस प्रकार पथरी को ठीक कर सकती है। रोगी के पैरों के तलवों पर चुंबक लगाने से दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जहाँ तेज़ दर्द हो और पथरी का शंका मालूम हो ऐसी कंडीशन में दक्षिण ध्रुव का इस्तेमाल करना रहता है। पीठ में नितंब स्तंभ पर चुंबक का इस्तेमाल करने से दोस्तों बहुत ज़्यादा फायदे मिलते हैं। चुंबक दिन में तीन, तीन बार बीस से पच्चीस मिनट तक लगातार करनी चाहिए। चुंबक लगाने के बाद हाथ पैरों को नहीं धोना चाहिए, किसी दवा का प्रयोग तुरंत ना करें। चुंबक लगाने के एक घंटा बाद भोजन, दवा, शरबत आदि का सेवन करें। चुंबकीय बेल्ट की सहायता से आप प्रयोग करें। यह कमर और पीढ़ों पर बांधी जाती है, जैसा कि दोस्तों डायग्राम में दिखाया है। ध्रुवों, दोनों ध्रुवों को द्वारा तैयार किए हुए जल को दिन में तीन बार लेने से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। चलिए दोस्तों अब जानते हैं एक्यूप्रेशर चिकित्सा क्या कहती है पथरी के रोग को दूर करने के लिए। दाएं पैर के तलवे में अंगूठे के नीचे दो अंगुल मांस पर दबाव देने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। दाएं हाथ की हथेली के बीचों बीच अंगूठे में पाँच सेकंड तक दबाव देने से दिन में तीन बार सुबह, दोपहर और शाम को प्रेशर डालने की प्रक्रिया आपको रोजाना करनी है। ऐसा करने से दोस्तों आपकी पथरी जल्दी खत्म हो जाएगी। दोनों पैरों को टखने की के ऊपर की तरह से दबाने से भी दोस्तों आपको फ़ायदा मिलेगा। दाएं हाथ की कलाई पर जहाँ से पंजा शुरू होता है नवज के पास दबाव डालने से दोस्तों आपकी पथरी धीरे धीरे निकल जाएगी। दाएं हाथ के पंजे पर अंगूठे के बीच वाली घाई से प्रेशर देने से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा।
पीठ के मध्य भाग में प्रेशर देने से पथरी का दर्द दूर हो जाता है। कुछ रोगियों में पैराथायरॉयड ग्रंथि अधिक सक्रिय होती है, अतः यह ग्रंथियों का ठीक प्रकार से कार्य करने के लिए सीधे पैर के तलवे तथा दाएं पैर के अंगूठों को नीचे से प्रेशर करने से ये सभी ग्रंथि अच्छी प्रकार से कार्य करेंगी और दोस्तों इसकी वजह से आपका पथरी का रोग जल्दी खत्म हो जाएगा। यदि गुर्दे में तेज दर्द हो तो ऐसी कंडीशन में संबंधित बिंदु पर धीरे धीरे तीन सप्ताह तक आपको दबाव डालने से दोस्तों आपकी पथरी में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसमें एलोपैथिक चिकित्सा क्या कहती है। एलोपैथिक चिकित्सा की बात की जाए तो दोस्तों इसका थोड़े बहुत साइड इफेक्ट होते हैं, लेकिन दोस्तों ये रोग को बहुत ही जल्दी ख़त्म कर देती है, इसलिए दोस्तों इसका इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहता है। दोस्तों आपको इसमें सिस्ट्रेन सिस्ट्रेन टैबलेट होती है या फिर दोस्तों स्टीरियन कैप्सूल या फिर दोस्तों आप कैलकरी टैबलेट का इस्तेमाल करके अपनी पथरी को दूर कर सकते हैं। सिट्रॉल और सिट्रॉल और सिट्राले सिट्रालेक का इस्तेमाल दोस्तों पीने वाली दवा को इस्तेमाल करना होता है। दोस्तों आपको किसी भी एलोपैथिक दवाई का इस्तेमाल अपने जो निकटतम चिकित्सक से परामर्श लेकर ही करना है, अपने आप दोस्तों इसका सेवन नहीं करना है। इसके लिए दोस्तों आप किसी भी अपने डॉक्टर से सलाह लेकर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसमें निर्देश के बारे में। पथरी रोग में क्षारीय, खट्टी और अम्लीय चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अधिक आपको खानी नहीं चाहिए। रोगी को जौ, नारियल का पानी, गेहूं का महीन दलिया, दूध, हल्की चाय, अंडा, मांस का शोरबा आदि दिया जा सकता है। पालक, टमाटर, हर प्रकार की गोभी, कटहल, मोटा दलिया, चाट, पकौड़े, गरम मसाला, बर्फ़ आदि का सेवन कदापि ना करें। इस रोग में दोस्तों सादा हमेशा उबला हुआ पानी ही भोजन के लिए और दोस्तों रोगी के लिए देना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहता है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको मूत्र में खून आना और गुर्दे की पथरी के रोगों के बारे में बताया है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों सभी को नमस्कार।